Good morning 10th. Let's start the next topic of geography from chapter 1 resources and development. इस पूरे चैप्टर में हम लोग बहुत सारे टॉपिक को कवर कर चुके हैं और लास्ट वन टॉपिक चल रहा है। लास्ट वन टॉपिक कौन सा चल रहा है? लास्ट टॉपिक चल रहा है सॉइल एज अ रिसोर्स, जिसमें पिछले वीडियो क्लिप में हमने पार्ट वन में सॉइल आप देखोगे थंबनेल तो वहाँ पे लिखा हुआ होगा सॉइल पार्ट वन, तो उसमें हमने बताया सॉइल बनता है कैसे, उसके फैक्टर्स क्या हैं, सॉइल का लेयर क्या कितना होता है, ये सब हम पीछे पढ़े। तो topic of today is the type of soils found in our country, यानी पूरा का पूरा how many types of soils हमारे पूरे इंडिया में पाया जाता है। तो आपका बुक जो एनसीईआरटी का है उसने डिस्कस किया है सिक्स टाइप्स के सॉइल्स को। तो पहले उन छः का नाम जान लें। There are six type of soils. Number one alluvial soils, number two black soil, number three red and yellow soil, number four laterite soil, number five arid soils, number six forest and mountain soils. तो ये छह प्रकार के सॉइल्स इंडिया में पाए जाते हैं। तो इस छह सॉइल्स में आपको कवर क्या करवाया गया है पैराग्राफ में, ये देखना है। तो इस छह सॉइल्स में से आपको तीन प्रकार के पैराग्राफ्स को कवर करना है हर एक सॉइल से, अलूबियल से भी, लेटराइट से भी, ब्लैक से भी, रेड एंड येलो से भी, सबसे। तो तीन मेजर पॉइंट्स कौन-कौन से हैं? सबसे पहले आपको देखना है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दिस सॉइल्स, या फिर कैरेक्टरिस्टिक के अलावा इंपॉर्टेंस कह सकते हो, फीचर्स कह सकते हो, ये सब आपको कवर करना है, पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है location of this soil in our country, हमारे कंट्री में ये सॉइल कहाँ कहाँ पाए जाते हैं वो। और तीसरा, this soils is suitable for which type of crops, ये किस सॉइल्स के लिए सुटेबल्स होते हैं, सॉरी किस क्रॉप्स के लिए सुटेबल होते हैं, ये आपका थर्ड पॉइंट आपको कवर करना है। तो सबसे पहले हम आपका कंफ्यूजन सॉल्व कर देते हैं कि इंडिया में जो छः सॉइल है, ये छः सॉइल का लोकेशन जो है आपका बुक में एक मैप दिया हुआ है, तो ये मैप जो है हम आपके स्क्रीन पे भी शेयर कर दे रहे हैं। जैसा कि स्क्रीन पे आपको ये मैप दिख रहा है, तो इस मैप में आपको क्या दिख रहा है कि लोकेशन दे रहा है, नीचे कोई पॉइंट्स दिए हुए हैं पहले की फीचर छह सॉइल का अलग-अलग कलर है और हर कलर का देखो आप पूरे इंडिया के अंदर हर एक राज्य में वो क्या किया गया है, उसको कलर से फिल कर दिया गया है। तो आपको उस कलर के आधार पे राज्य का नाम को आइडेंटिफाई करना है, मतलब साथ में हम मैप वर्क भी करवाने का प्रयास कर रहे हैं। तो आप अलूबियल सॉइल का ही सपोज दैट उदाहरण आप एग्जाम्पल लेके चलो, तो अलूबियल सॉइल का आपका लोकेशन कहाँ कहाँ कलर दिख रहा है। सबसे पहले तो आपको ये दिख रहा होगा पूरा का पूरा नॉर्दर्न प्लेन्स जो है, जिसको गंगेटिक प्लेन्स कहते हैं, वो पार्ट्स ऑफ गुजरात भी कह सकते हो। और उसके अलावा साउदर्न इंडिया में चले जाओगे तो जो कोस्टल एरिया आपका दिख रहा है, उन कोस्टल एरियाज में भी ये सॉइल पाए जाते हैं। तो हम एक काज कवर करते हैं अलूबियल सॉइल का और बाकी सॉइल्स जो है आप स्लोली स्लोली उसको कवर कीजिए। तो चलिए वन बाय वन प्रयास करते हैं alluvial सॉइल का कवर करने का। तो alluvial सॉइल का सबसे पहला फीचर्स हम देखते हैं कि alluvial सॉइल के मेजर फीचर्स कौन से हैं। Features number one, it is formed by depositions of rivers. ये पूरा पूरा का पूरा जो सॉइल्स है ये रिवर्स के डिपोजिशन से बनता है, मतलब डिपोजि रिवर लेके आता है सॉइल्स को, अपना सेडिमेंट्स को, और ये डिपॉजिट करता है प्लेन्स वाले एरिया में, तब ये सॉइल बनता है। दूसरा, it consists of various proportions of sand, silt and clay. इसमें बहुत प्रकार के, मतलब इस ये पूरा alluvial सॉइल सैंड, सिल्ट और क्ले को मिलकर के बना हुआ है। तीसरा, इट इज़ वेरी फर्टाइल, ये बहुत ही उपजाऊ होता है। चौथा, it contains potash, phosphoric acids and lime. ये कंटेन करता है पोटास को, फास्फोरिक एसिड्स को और लाइम को। Number five, it is light and porous, therefore easily tillable. ये बहुत ही हल्का होता है और खोखला होता है, इसीलिए इसको कोड़ना और इसमें खेती करना बहुत आसान होता है। तो ये alluvial सॉइल्स का फीचर्स था। चले दूसरा देखें points, crops suitable in this soil. इसमें सूटेबल क्रॉप्स होगा sugar cane, paddy, wheat, pulse etcetera. तो ये रीजन भी चलो देख ही लेते हैं यहीं पे। रीजन में नॉर्दर्न प्लेन्स हो गया, narrow corridor corridor of Rajasthan and Gujarat, eastern coastal plains जो आप मैप पे देख चुके हो। तो नेक्स्ट वीडियो क्लिप में हम चर्चा करेंगे अगले सॉइल का, इसी प्रकार से अगले बाकी सॉइल्स का, और फिर एक और टॉपिक बच जाएगा सॉइल इरोजन एंड कंजर्वेशन, तो वो भी डिस्कस करेंगे। लेंदी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। तो इट्स ओवर फॉर टुडे।